हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे IOCL की तरफ से जारी एक नई वैकेंसी के बारे में, जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी देने वाला हूं इस वैकेंसी के बारे में। सबसे पहले तो इसका नोटिफिकेशन देख लीजिए। ये जो आपका नोटिफिकेशन भेजा गया है यहाँ पर 22/12/2020 को ये नोटिफिकेशन भेजा गया है और जितने भी आईटीआई के स्टूडेंट हैं, डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं और डिग्री जितने भी कंप्लीट कर लिए उनके लिए ये इंपॉर्टेंट वैकेंसी आ रही है, जो कि इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूँ कि ये फॉर्म आपका कब तक भरा जाएगा, क्या इसका लास्ट डेट है, सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर आप आ जाइए, यहाँ पर किस किस स्टेट के लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और इसमें पोस्ट किया है और इसमें कितने आपको एससी वालों के लिए, एसटी वालों के लिए कितना यहाँ पर पद मेंशन किया है, तो इन सारी चीज़ों को आप देख लीजिएगा। उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा नीचे लेके चलता हूँ। यहाँ पर सबसे बड़ी बात इसमें आती है एज, मतलब ए उम्र इसमें कितना मांगा गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इसमें एज लिमिट मांगा गया, इसमें साफ साफ लिखा गया candidate should not be less than अठारह year age and should not be more than छब्बीस है। मतलब कि 18 से यदि आप 26 वर्ष के हैं तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, इससे अधिक है दिया है तो आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और जो इसमें आपका एज काउंट किया जाएगा, जैसे कि देख सकते हैं एज ऑन बाईस बारह दो हज़ार बीस फॉर the रिलेक्सल रेफर पॉइंट, मतलब कि यहाँ पर आपका बाईस बारह दो हज़ार बीस से उम्र काउंट किया जाएगा। यदि आप बाईस बारह दो हज़ार बीस के काउंट किया जाता है और 18 से यदि 26 ईयर के अंतर्गत आते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। बाकी थोड़ा सा आप नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है पोस्ट, मतलब किस पोस्ट पर आपकी वैकेंसी निकाली गई, क्या इसमें योग्यता मांगा गया है और इसमें आपको कितना प्रतिशत मार्क चाहिए, मतलब सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करने वाले हैं इंजीनियरिंग असिस्टेंट मैकेनिकल का, जो कि ग्रेड फोर के अंतर्गत आपकी ये वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगा गया है three year full time diploma आपका कंप्लीट होना चाहिए, या आपने टू ईयर का आईटीआई कंप्लीट कर लिया है तो भी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसमें दोस्तों दो ट्रेड इसमें मेंशन किया गया है, ऑटोमोबाइल है और यहाँ पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग है। तो इन दो ट्रेडों से आपने आईटीआई या डिप्लोमा थ्री ईयर का कंप्लीट कर लिए तो आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। बाकी दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसमें जो आपका मिनिमम परसेंटेज होना चाहिए इन दो ट्रेनों ट्रेडों में वो आपका पचपन परसेंट से अधिक होना चाहिए, इससे नीचे है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। बाकी थोड़ा सा यहाँ पर आप नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर दूसरे नंबर पर जो आपको मेंशन किया गया है इंजीनियरिंग असिस्टेंट के पद पर, जो कि इलेक्ट्रिकल यहाँ पर आपको मांगा गया है ट्रेड, इसमें भी आपका three year full time diploma complete होना चाहिए और टू ईयर का यहाँ पर आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, अन्यथा आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और इसमें दो ट्रेड मेंशन है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है और उसके बाद इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग है। तो इसमें आपका जो मिनिमम परसेंटेज होना चाहिए वो आपका पचपन परसेंट होना चाहिए, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर दोस्तों तीसरे नंबर की बात करें तो इसमें आपका इंजीनियरिंग असिस्टेंट के पद पर आता है, जो कि ग्रेड फोर के अंतर्गत निकाला गया है। तो इसमें आपका जो होना चाहिए देख सकते हैं, इसमें भी आपका थ्री ईयर का डिप्लोमा कंप्लीट होना चाहिए और टू ईयर का आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसमें आपका पहला मेंशन किया गया इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पर अदर भी यहाँ पर इंजीनियरिंग है, मतलब कि बहुत सारे इसमें ट्रेड भी आपको मेंशन किया गया जो कि ग्रेड फोर के अंतर्गत निकल के आ रही है वैकेंसी। और इसमें आपका जो परसेंटेज मांगा गया वो आपका टोटल पचपन परसेंट होना चाहिए, इससे नीचे नहीं होना चाहिए, तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। चौथे नंबर पर जो निकल के आ रही है ये आपका ग्रेड फोर के अंतर्गत इंजीनियरिंग असिस्टेंट के पद पर निकल के आ रही है, जिसमें आपका थ्री ईयर का डिप्लोमा भी कंप्लीट होना चाहिए। यदि आप इस ट्रेड से, जैसे कि chemical engineering, mechanical engineering, automobile engineering या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से यदि आपने कंप्लीट कर लिया है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आपने डिप्लोमा कंप्लीट कर लिया थ्री ईयर का या आपने आईटीआई कंप्लीट कर लिया, आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। बाकी थोड़ा सा यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर और भी बहुत सारी यहाँ पर जानकारी निकल के आ रही है, जैसे कि देख सकते हैं इसमें आपका टेक्निकल असिस्टेंट फर्स्ट के अंतर्गत जो आपको निकल के आ रही है, यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका केवल आईटीआई वालों के लिए, दसवीं और आईटीआई पास वालों के लिए, दोनों के लिए यहाँ पर मेंशन किया। यदि आपने दसवीं के साथ आईटीआई कंप्लीट कर लिया है तो दसवीं पर भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, या आपने केवल आईटीआई किया है तो आप यहाँ पर आईटीआई वालों भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें ध्यान देने वाली बात है, इसमें आपको बहुत सारे स्टूडेंट को ये कन्फ्यूजन आता है कि मेरा एससीवीटी से सर्टिफिकेट है क्या हम फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, या मेरा एनसीवीटी से सर्टिफिकेट है तो क्या हम फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो ये जो आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है एनसीवीटी और एससीवीटी दोनों के लिए निकल के आ रही है, तो आप इस बात को ध्यान से दीजिएगा और दोनों लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसमें जो यहाँ पर मेंशन किया गया है देख सकते हैं, इसमें जो ट्रेड इसमें मेंशन किया गया है वो आपका इलेक्ट्रीशियन है, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, फिटर है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक केमिकल प्लांट्स है, और यहाँ पर मशीनिस्ट है, मशीनिस्ट ग्राइंडर है, उसके बाद मैकेनिक कम ऑपरेटर इलेक्ट्रॉनिक्स है और कम्युनिकेशन सिस्टम है, टर्नर है और वायरमैन है, ड्राफ्टमैन है, मैकेनिकल है और मैकेनिक इंस्ट्रूमेंट इलेक्ट्रॉनिक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है और मैकेनिक यहाँ पर रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनर है, उसके बाद मैकेनिक डीजल से यहाँ पर मतलब टोटल यहाँ पर चौदह यहाँ पर ट्रेड मेंशन किया गया है। यदि आप इस ट्रेड से फॉर्म को अप्लाई कर पाना चाहते हैं तो सबसे पहले ऊपर आप ध्यान रखिएगा, इसमें सारे ट्रेड में आपका टू ईयर का कंप्लीट होना चाहिए। बाकी जो यहाँ पर मैकेनिक डीजल से वो आपका वन ईयर का ट्रेड है, तो इसमें आपका वन ईयर का कंप्लीट होना चाहिए यदि आप आईटीआई से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर बात करते हैं एप्लीकेशन फीस की, यदि आप फॉर्म भर रहे हैं तो उसमें आपको कितना फीस यहाँ पर देना पड़ेगा, तो इसमें साफ साफ लिखा गया candidate belonging to general and OBC candidate category के जो अंतर्गत आते हैं कैंडिडेट, उनका यहाँ पर सौ रुपये लगेगा। बाकी यदि आप अदर यहाँ पर आते हैं कास्ट से, जैसे कि एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी के अंतर्गत आते हैं इस कैटेगरी से, तो आपको कोई भी यहाँ पर फीस देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें कोई भी फीस मांगा नहीं गया है। बाकी थोड़ा सा यहाँ पर नीचे आ जाते हैं, बात करते हैं इसमें एज लिमिट की। तो यहाँ पर जो आपका एज काउंट किया जाएगा वो देख सकते हैं बाईस बारह दो हज़ार बीस से काउंट किया जाएगा और अट्ठारह से आपका चौबीस चौबीस और छब्बीस ईयर यहाँ पर कंप्लीट होना चाहिए, तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा।
बाकी थोड़ा सा यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर अदर भी आपको जानकारी देखने को मिल जाती है, जैसे कि सिलेक्शन मेथड क्या है, जिसमें आपका यहाँ पर एक स्किल टेस्ट होगा जो कि आपका फिजिकल टेस्ट होगा। उसके बाद यहाँ पर आपका यहाँ पर एक रिटर्न एग्जाम होगा, यदि उसमें आप अच्छे अंक प्राप्त कर पाएंगे तो इसमें आपको यहाँ पर सिलेक्शन कर दिया जाएगा। अब इसमें दोस्तों ध्यान देने वाली बात है, candidate has been score minimum आपका चालीस परसेंट मार्क होना चाहिए। यदि आप इसमें चालीस परसेंट मार्क प्राप्त कर लेते हैं तो उसके बाद आपको यहाँ पर क्वालिफाई कर दिया जाएगा और इसमें आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। फॉर्म भर रहे हैं तो फॉर्म भरने के बाद आपका यहाँ पर रिटर्न एग्जाम होगा और रिटर्न एग्जाम में यदि आप अच्छे अंक प्राप्त कर लेते हैं तो आप इसका सिलेक्शन इसमें आप पा पाएंगे। बाकी इसमें अदर जानकारी भी आप देख सकते हैं और यदि आप इसमें सिलेक्शन हो जाते हैं तो इसमें आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन भी करना पड़ेगा, मतलब कि आधार कार्ड हो गया या हाई स्कूल का मार्कशीट हो गया, आईटीआई का मार्कशीट हो गया, तो इस तरह भारी चीज़ों को आपको यहाँ पर वेरीफाई भी करना होगा। तो यदि आपको किसी भी डॉक्यूमेंट में कोई भी गलतियाँ पाई जाती है तो भी आपको यहाँ से रिजेक्ट कर दिया जाए। तो इसमें बहुत सारी कंडीशन है, तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। बाकी आपके ऊपर है, यदि आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है एप्लीकेशन का, तो आप वहाँ से भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। बाकी दोस्तों अदर जानकारी की बात करें तो इसमें जो आपका यहाँ पर निकाले गया है लास्ट डेट की, तो यहाँ पर लास्ट डेट आपका पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस यहाँ पर मेंशन किया गया, जैसे कि देख सकते हैं इसमें लिखा गया portal हर submitted online application with the updated बाईस बारह दो हज़ार बीस से आपका पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस तक ये आपका फॉर्म भरा जाएगा। पंद्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक फॉर्म भरा जाएगा। तो जो लोग फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर इसे वेबसाइट को क्लोज कर दिया जाएगा, ठीक है। इस तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। बाकी जो फीस पेमेंट का डेट जो यहाँ पर रखा गया पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस है, मतलब कि जो लास्ट डेट है वही आपका फीस पेमेंट का भी डेट रखा गया है। बाद में यदि आप फीस पेमेंट करते हैं तो आपका इसमें यहाँ पर फॉर्म सबमिट नहीं होगा, तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। बाकी आप परीक्षा में बैठ भी नहीं पाएंगे ऐसी गलतियाँ करते हैं तो। और दोस्तों आईटीआई डिप्लोमा डिग्री से संबंधित आप कोई भी वैकेंसी की जानकारी चाहते हैं, किसी भी प्रकार की कोई भी वैकेंसी आती है, फेल की आती है या आपकी अप्रेंटिसशिप की आती है या यहाँ पर किसी भी तरह की कोई भी वैकेंसी आती है, यदि उसका आप जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबाकर बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर और नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिएगा। आपको इस तरह की हर एक वैकेंसी की जानकारी पल पल मिलती रहेगी। तो फिलहाल दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।